दोस्तों, बिटकोईन ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से हमने अपेक्षा की थी, आ, हमने आ, एक तरह से प्रिडिक्शन की थी कि बिटकोईन जो है छब्बीस चार सौ पचहत्तर के लेवल से वापसी करेगा, लग रहा है कि ऐसे वापसी करने की तरफ अग्रसर है। देखते हैं वो क्या सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स हैं जो इस संडे को होने वाले हैं। जो बाइडन जो है डेट सीलिंग क्राइसिस पर बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं, उसके चलते हमारे ट्रेड्स कैसे फीचर्ड हैं, कब बिटकोईन वापसी करेगा, कितनी वापसी करेगा, हम कैसे अपना ट्रेडिंग पोर्टफोलियो चार हज़ार डॉलर से एक मिलियन डॉलर, जी हाँ दस लाख डॉलर तक ले जाने की यहाँ पर आपको पूरी स्ट्रैटेजी बताएंगे। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका स्वागत है। और जैसा वीडियो का शीर्षक है, साथ ही साथ ये भी कवर करेंगे कि वो कौन सी कंपनी है जो बिलियंस ऑफ डॉलर्स के बिटकोईन जो है खरीद रही है और खरीदने की प्लानिंग कर रही है। तो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो के अंत में आपसे एक पचास डॉलर का सवाल पूछा जाएगा, जिसके सही जवाब देने पर आपको पचास डॉलर का इनाम मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने कल की वीडियो के समय आपको बताया था कि छब्बीस चार सौ पचहत्तर जो है एक इंपॉर्टेंट क्रिटिकल सपोर्ट लेवल होगा। बिटकोईन का प्राइस उससे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सत्तर अस्सी डॉलर पहले ही जो है यू टर्न लेकर वापस भाग गया। ऐसा मानो कि लक्ष्मण रेखा और लक्ष्मण रेखा के पास जाने पर ही वो रावण जो है वो भस्म होने की तरफ अग्रसर था। रावण यहाँ पर मैं अतिशयोक्ति दे रहा हूँ बियर्स को, और उसके बाद तो बिटकोईन ने साढ़े तीन परसेंट का उछाल यहाँ पर हासिल किया है। मात्र फोर आवरली टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो एक मात्र कैंडल में ही हम जो है कन्विंसिंगली सत्ताईस हज़ार दो सौ पाँच का आंकड़ा जो है तोड़कर उस लेवल के ऊपर चले गए हैं। So that is that is a good story, that is a good indication here कि हम लोग इस समय यहाँ पर uh, एक बुल फ्लैग टाइप का बना रहे हैं। जैसे आप जानते हैं बुल फ्लैग मेरा फेवरेट पैटर्न है, जहाँ पर पोल बनता है और फ्लैग फॉर्मेशन होती है, तो इसको हम कंटिन्यूशन पैटर्न भी कहते हैं, जिसके चलते बिटकोईन जो है अप अप एंड अबव जाता है और जो सितारे हैं वो सही तरीके से जो है लाइन अप हो रहे हैं यहाँ पर। क्यों? क्योंकि संडे को जैसे मैंने कहा कि जो बाइडन अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस देने वाले हैं और अक्सर गवर्नमेंट की ऐसी ब्रीफिंग से पहले जो चीज़ें लीक हो जाती हैं तो कल परसों में शायद आपको पता चल जाएगा कि डेट सीलिंग के ऊपर क्या निर्णय हुआ है और मार्केट जो है शायद जो बाइडन की प्रेस कॉन्फ्रेंस का वेट ना करते हुए पंप कर देंगी और मार्केट में कहीं ना कहीं पंप जो है हमें कल स्टॉक मार्केट में ऑलरेडी देखने को मिल गया, जिसके बारे में एक मिनट में हम बात करेंगे। तो ये वो समरी है कि जब बिटकोईन इस इस एरिया के अंदर घुसा था, जब ये डाउनवर्ड ट्रेंड था, तब तब उसके बाद जो है बिटकोईन ने उस चैनल को ब्रेक करते हुए, जिसके बारे में कल हमने बात की थी, उसको ब्रेक करा और कन्विंसिंगली ब्रेक करके अब यहाँ पर जो है अपने अगले रेजिस्टेंस सत्ताईस हज़ार सात सौ की तरफ अग्रसर हो रहा है, जहाँ से हमें करीब दो तीन दिन पहले ही रिजेक्शन भी मिली थी। तो ये सत्ताईस हज़ार सात सौ बहुत नज़दीक है, बट एक क्रिटिकल आंकड़ा होगा तोड़ने के लिए और आशा की जाएगी कि बिटकोईन शायद अभी करंट प्राइस सत्ताईस हज़ार दो सौ या सत्ताईस हज़ार दो सौ की जो इस सपोर्ट लाइन है इससे और सत्ताईस हज़ार सात सौ के बीच में जो है थोड़ा बहुत सफ़र तय करेगा, जब तक या तो कोई पुष्टि नहीं हो जाती या फिर जो बाइडन जो है आकर आधिकारिक तौर पर ऐसा नहीं बता देते कि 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 जो है डेट सीलिंग का समाधान प्राप्त कर लिया गया है। So that is that is pretty much जो इस समय टेक्निकल चार्ट्स हमको दिखा रहे हैं और जो बिटकोईन का अगला मूव, अगला सूरत हाल जो है वो कहीं ना कहीं इसी आ, इसी रेंज के बीच में होगा। Before we speak about stock market, before we speak about before we speak about the company, biggest company जो इस समय बिटकोईन बिलियंस ऑफ डॉलर्स की बिटकोईन खरीदने की कगार पर है, उससे पहले मैं आपको याद दिला दूं दोस्तों कि हमारे ट्रेड जो हैं, जो हमने कल परसों की वीडियो में आपको एक हेज ट्रेड दिया था, वो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी अत्यंत कामयाब है। हमारे पास छः लॉन्ग्स चालू हैं जो हमने करीब करीब बिटकोईन जब अट्ठाईस हज़ार था तब ऑन किए थे, आ, और क्योंकि मार्केट साइडवेज थी तो वो बुरा परफॉर्म कर रहे थे, उनको हेज करने के लिए हमने कल हेज ट्रेड लिया। स्टॉक मार्केट की तरफ देखें तो स्टॉक मार्केट भी खुश नज़र आ रही है, बुलिश नज़र आ रही है। कल उसने जो है एक इंपॉर्टेंट आंकड़ा छुआ और अभी लोकल हाई ऑफ बयालीस सौ की तरफ बढ़ रही है, इकतालीस सौ सतहत्तर इस समय जो है कल की क्लोजर के टाइम पे स्टॉक मार्केट का लेवल था और वहाँ से हम मात्र अभी point seven point five percent दूर हैं। तो और ये काफ़ी लंबे समय से चला हुआ आ रहा हुआ रेजिस्टेंस लेवल है बयालीस सौ का, और वहाँ तक हम जो है हो सकता है अगले दो तीन दिन में पहुँच जाएँ। फ्राइडे बीइंग टुमारो एक आखिरी इस हफ्ते का जो है ट्रेडिंग दौर होगा, तो तब तक हो सकता है कि बिटकोईन का प्राइस जो है क्लाइंब करके बयालीस सौ तक चला जाए, which will help Bitcoin to also gain some confidence and potentially try to get to twenty seven thousand seven hundred. So ये वो सूरत हाल है। Ethereum भी जो है अपनी रेजिस्टेंस से थोड़ा सा दूर है, अट्ठारह सौ तिरासी की जो Ethereum जो है थोड़ा सा कम पंप हुआ है देखा जाए तो, और वहाँ पर अपनी एक लोकल रेजिस्टेंस की तरफ है। बिटकोईन भी एक लोकल रेजिस्टेंस की तरफ जा रहा है। अगर हम ये ट्रेंड लाइन को देखें तो जो कि ऑलमोस्ट वही अट्ठाईस हज़ार दो सौ के आसपास है। सो बिटकोईन के पास खासकर ब्रीच करने के लिए थोड़े थोड़े लेवल पर काफ़ी बड़े बड़े संघर्ष हैं, सत्ताईस सात सौ, अट्ठाईस दो सौ, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो, तो ये जो है टेक्निकल्स का सूरत हाल है। हम अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बारे में बात करें तो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी हमारी कहीं ना कहीं इसी बात पर चलती है कि दोस्तों हमें ओवरऑल बिटकोईन पर विश्वास है कि bitcoin up up and above जाएगा, बट जब जब हमें कोई डावाडोल दिखाई देता है, जब कोई फंड दिखा फंड दिखाई देता है, जब जब हमें कोई ऐसी न्यूज़ दिखाई देती है जो मार्केट को ड्रैग करेगी, जैसे कि अभी डेट सीलिंग क्राइसिस की न्यूज़ है, तब तब हम दोस्तों थोड़ा सा एक जिसको हम बोलते हैं हेज शॉर्ट ले लेते हैं, क्योंकि हमारे ओवरऑल पोजीशन आप देखेंगे मेरे एक जनवरी से अब तक के अधिकतर ट्रेड जो है 95% ट्रेड जो है वो लॉन्ग रहे हैं। बट जब जब हमें लगता है कि मार्केट डाउन जा रही है, और जैसे इन ट्रेड्स में आपने देखा होगा तीन चार दिन पहले हमने आपको दिखाया था two of my trades were under losses. इस समय भी अगर हम फ्लोटिंग लॉस की तरफ देखें तो पांच ट्रेड जो है वो फ्लोटिंग लॉस में, वो टोटल प्रॉफिट जो है वो ओवरऑल अभी भी इंटैक्ट है। That is our that is our advice and that is our financial advice तो नहीं कहेंगे, that is our approach To make our initial investment of four thousand dollar जो यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बताई गई, हमने कौन कौन से ट्रेड लिए, किस ट्रेड में कितना प्रॉफिट हुआ और कैसे हम चार हज़ार डॉलर से आज जो है करीब करीब ऑलमोस्ट टेन एक्स कर चुके हैं within a frame of five months. और इस स्ट्रेटजी को अपनाते हुए हमारा गोल है इस बुल मार्केट में हमें इसी चार हज़ार डॉलर की इन्वेस्टमेंट को एक मिलियन डॉलर करना है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस देख के लगता है कि आप लेट हो गए हैं और ये मई आ गया है, मेरी जनवरी एक से जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी चल रही है, तो मैं आपको याद दिला दूं दोस्तों, मेरे विचार से हमारी इस पोर्टफोलियो में हम लोग अभी केवल इनिशियल स्टेज पर हैं, क्योंकि बुल मार्केट तो अभी शुरू ही हुई है। तो अगर आप भी जो है इसको ज्वाइन करना चाहते हैं मुफ्त में और हमारी एडवाइस को, हमारे अप्रोच को फॉलो करना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो आप रोज़ वीडियोज़ देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को यहाँ पर मिलेगा। जब जब मार्केट में थोड़ा सा कुछ नेगेटिव न्यूज़ आती है तो हम इस तरह के जो है हेज शॉर्ट्स कर लेते हैं, जिसमें एग्जैक्टली स्ट्रेटजी होती है। अगर आपने परसों की वीडियो देखी तो मैंने आपको बताया था, ये शॉर्ट्स इस नज़रिए से लिए गए हैं कि जब अगर बिटकॉइन जो है खुदा ना खास्ता बहुत नीचे जाता है चौबीस हज़ार डॉलर तक, तो हमारे जो लॉन्ग्स लिक्विडेट होंगे उनसे ज़्यादा प्रॉफिट्स ये शॉर्ट्स के प्रॉफिट से हो जाएगा। और अगर प्राइस वापस ऊपर चला जाता है तो जिस प्राइस पर ये शॉर्ट्स लिक्विडेट होने की जो इनका लिक्विडेशन प्राइस है, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे पैंतालीस हज़ार तीन सौ जो लिक्विडेशन प्राइस है वहाँ तक जाते जाते हमारे जो जो इनका टेक प्रॉफिट माफ़ कीजिएगा मैंने डाला है, वहाँ तक जाते जाते हमारे लॉन्ग्स वाले जो ट्रेड हैं वो अच्छा खासा प्रॉफिट बना लेंगे और इससे ज़्यादा प्रॉफिट बना लेंगे। तो चिट भी मेरी और पट भी मेरी वाली बात है यहाँ पर। तो इस तरह से हम अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी रखते हैं। जो इन सिंपल टर्म्स हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी लॉन्ग ओरिएंटेड रहती है, यानी कि प्राइस के ऊपर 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 जाने की तरफ रहती है। और अगर कोई मार्केट में टेम्प्रेरी ग्लिच आता है, कुछ प्रॉब्लम आती है, तो हम उसको हेज करने के लिए शॉर्ट ले लेते हैं। इस पूरे चीज़ को आप ट्रेडिंग जर्नल के पहले लिंक पर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर लिंक डाल रखा है, जिसमें जैसे कि मैंने आपको बताया इस समय तेरह सौ नौ परसेंट थर्टीन एक्स रिटर्न हमारा अभी तक क्लोज हो चुका है। बट हमारी एस्पिरेशन है कि हम चार हज़ार डॉलर को, जो हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट थी एक, एक जनवरी को, उसको एक मिलियन डॉलर के प्रॉफिट पर लेके जाएं। ये सारे ट्रेड्स, उनकी वीडियोस हर भाषा में आपको ट्रेडिंग लेजर में मिलेगी, उनके सब हर एक ट्रेड के स्क्रीनशॉट्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, ट्रेडिंग लेजर वाले लिंक पे मिलेंगे। और कैसे इन वीडियोस को, कैसे इस ट्रेडिंग स्ट्रेटजी को, कैसे बॉट स्ट्रेटजी को कॉपी पेस्ट करना है, ये सारी की सारी आपको स्टेप बाय स्टेप इंस्ट्रक्शन जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिलेंगी। That is the beauty of this channel, free of cost, कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस नहीं, कोई you know कोई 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 प्रीमियम uh, कुछ नहीं, सब फ्री में और स्टेप बाय स्टेप आपको सर्व सक्षम बनाने की प्रक्रिया जो है यहाँ पर है। जो लोग चैनल्स पर जा जा के कहते हैं हमें कुछ टिप्स दीजिए, हम मैं कब एंटर करूँ, दोस्तों इस चैनल को फॉलो करने के छः महीने बाद आप खुद डिसाइड कर पाएंगे, क्योंकि हर रोज़ हम आपको इतना ज़्यादा नॉलेज देते हैं।
हाँ, थोड़ी सी हेल्प करने के लिए मैं आपको ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी कैसे, वन क्लिक स्ट्रैटेजी वो सब देता हूँ, बट आशा करता हूँ कि आप उसको पढ़ के समझ के खुद अपने डिसीजन लें, क्योंकि अगर मैं ट्वेंटी एक्स या टेन एक्स लीवरेज ले रहा हूँ तो आप शायद ज़्यादा या कम लेना चाहें depending on your risk appetite. तो ये सब इसलिए ट्रेडिंग जर्नल बनाया है। साथ ही साथ जो हमारे रेफरल लिंक्स हैं वो आपको हर यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे, उसके थ्रू आप जो है ज्वाइनिंग बोनस वगैरह प्राप्त कर सकते हैं। बट मैं हर बार जब भी अपने रेफरल लिंक की बात करता हूँ, जब भी इन चैलेंजेस की बात करता हूँ, मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि अगर आपको कहीं और से बोनस या फ़ायदा मिल रहा है तो आप उस रेफरल लिंक को यूज़ कीजिए। अल्टीमेटली आपको फ़ायदा होना चाहिए, आपका फ़ायदा ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हम जो है एक अनुभवी टीम है, एक स-, एक, एक साथ में चलने वाली टीम है, तो हम अच्छा खासा प्रॉफिट वैसे भी बना लेते हैं। प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको 200 EMA के सिग्निफिकेंस बताऊंगा और बताऊंगा कैसे 200 वीक्स EMA के नीचे और ऊपर की दुनिया बिल्कुल अलग होती है। 200 वीक्स EMA के ऊपर जाने का मतलब है प्राइस जो है बुल मार्केट के लिए तैयार है, और 200 वीक्स EMA के नीचे रहने का मतलब है कि वो एक तरह से एक्सट्रीम बियर मार्केट टेरिटरी है, तो वहाँ से हमें बच के रहना चाहिए। 20 weeks EMA on the other hand is extremely bullish scenario. जब हम 20 वीक्स EMA को क्रॉस करते हैं तो उसके बाद मैसिव बुल रन शुरू होते हैं, जैसे कि हमने बार बार लगातार पिछली साइकिल्स में देखा है। But cut to the main story, इस समय अगर आप देखें तो हमने ना केवल 200 वीक्स मूविंग EMA को क्रॉस किया है, बल्कि हम 20 वीकली EMA के भी ऊपर हैं। तो यहाँ पर दैट इज़ अनदर इंडिकेशन कि जिस much awaited mega bull run की हम कवायद कर रहे थे, वैसे मेरे विचार से हम ऑलरेडी बुल मार्केट में हैं, क्योंकि 1 जनवरी से अगर मैं अब तक का कंपेयर करूँ तो 4 महीने में चारों मंथ पॉजिटिव, एक भी महीना नहीं हुआ जो नेगेटिव है। It's a tremendous achievement. Biden ने, जैसे मैंने कहा कि अनाउंसमेंट किया है कि उन्होंने संडे को एक 6:30 PM Eastern time एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई है। This will also be time जब, जब स्टॉक मार्केट्स वगैरह के फ्यूचर खुलेंगे, तो मेरे ख्याल से ये पिवटल पॉइंट होगा मार्केट के अपना जो नेगेटिव रुझान है या जो भी इस समय मार्केट में पिछले 2 हफ्ते से नेगेटिविटी चल रही है उसको भुला कर आगे बढ़ने का। अगली बड़ी खबर हमारे यहाँ से दोस्तों ये है कि USDT की पेरेंट कंपनी टेथर ने अभी अपने तिमाही नतीजे सुनाए और अपने एनुअल प्रॉफिट सुनाए, और पूरी दुनिया उसको देखकर भौचक्का रहेगी। ना केवल पब्लिक डेटा के हिसाब से इनके पास 82 बिलियन डॉलर के <laughs> USD रिजर्व्स हैं, जो लोगों ने USDT की सर्कुलेशन इस समय 82 बिलियन डॉलर की after all the year long FUD, but जो है इस, इस, इस पूरे 82 बिलियन डॉलर पे ये 15% तक का ऑपरेटिंग प्रॉफिट कमाते हैं through yields, through buying government bonds etcetera etcetera. तो ये आपके पैसे को बहुत अच्छे से सेफली इन्वेस्ट करते हैं। इसके चलते इनको 1.5 बिलियन डॉलर का ऑलरेडी बिटकॉइन खरीद चुके हैं ये 2023 मार्च के एंड तक। ऑलरेडी टेथर यूएसडीटी की पेरेंट कंपनी ने 1.5 बिलियन डॉलर के बिटकॉइन खरीदे हैं, बट अगर मेरा मैथ सही है और अगर 85 बिलियन डॉलर की सर्कुलेटिंग सप्लाई पर ये 15 परसेंट सालाना प्रॉफिट बनाते हैं तो ये 12 बिलियन डॉलर का सालाना प्रॉफिट जो है यूएसडीटी की पेरेंट कंपनी का चल रहा है। और अगर उन्होंने केवल डेढ़ बिलियन डॉलर के बिटकॉइन खरीदे हैं तो आप जानते हैं कि they could become one of the biggest corporates to buy bitcoin. और उनके बिजनेस नेचर के हिसाब से बनता भी है क्योंकि ये स्टेबल कॉइन में है और स्टेबल कॉइन को स्टेबल रखने के लिए बिटकॉइंस की ज़रूरत पड़ती है। तो वीडियो को यहीं अल्प विराम देंगे दोस्तों, और आज का जो है गिव अवे सवाल पूछेंगे हम, जिसके चलते आप पचास डॉलर का तक का इनाम जीत सकते हैं। जो बाइडन, जो कि बाय द वे आपको पता होगा कि ऑस्ट्रेलिया में भारत के साथ जी सेवन का दौरा करने वाले थे, जी सेवन देशों से मिलने वाले थे, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ऑलरेडी वहाँ पर जो है शिरकत करेंगे। जो बाइडन ने अपना वो दौरा कैंसिल कर दिया है इसलिए ताकि वो अपने देश में जाकर डेट सीलिंग क्राइसिस को बचा सके। This is how serious this crisis is. Historic crisis है। हिस्ट्री में 400-500 साल की यूएस की हिस्ट्री में केवल चार बार हुआ है, वो भी क्षण टाइम के लिए, इतना बड़ा लेवल का कभी नहीं हुआ है। तो आपको क्या लगता है कि यूएस डेट सीलिंग क्राइसिस जो है वो होगा या नहीं होगा? Will Joe Biden announce this on Sunday कि हम डेट सीलिंग फिर से इंक्रीज कर रहे हैं और उसके चलते मेगा बुल रैली जो है वो फिर से शुरू होगी? अपने ओपिनियन बताइए। अपना बी यू एस डी एड्रेस डालिए दोस्तों, U S D T address मत डालिए, बी यू एस डी एड्रेस डालना मत भूलिए। अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, जय हिंद।